हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए करेला की रेसिपी लेकर के आई हूँ। आधा किलो करेला को हमने अच्छे से धो लिया है। इसके किनारे को अलग करके इसको हम बीच से दो भागों में काट लेंगे। हम यहाँ पर करेले को छीलेंगे नहीं, बिना छीले ही बनाएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है, आप कोई भगोना भी ले सकते हैं। इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हम तेल डालेंगे। तेल डालने से करेले में मॉइस्चर बना रहता है और करेले खिंचे खिंचे से नहीं लगते हैं, ठीक है। तो इस तरह से करेले काफ़ी सॉफ्ट बने रहते हैं। अब हम सभी करेले को डाल करके इनको तीन चार मिनट तक उबलने देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इनको नहीं उबालना है, सिर्फ तीन चार मिनट तक उबालना है, या यूँ कह लीजिए कि हल्के से बॉयल हो जाएं और इनमें एक ट्रांसपेरेंसी नज़र आने लगे, बस इतना ही हमें इनको उबालना है। उबलने के बाद इनका हल्का सा कलर भी चेंज हो जाता है। आप देख सकते हैं किनारे पर हल्की सी ट्रांसपेरेंसी नज़र आ रही है। तो बस हम गैस को बंद कर देंगे। करेला को अलग प्लेट में निकाल लेते हैं, ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद इनको हम अच्छे से स्क्वीज कर लेंगे, यानी कि निचोड़ लेंगे, ताकि इनका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो करेला को हमें बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, वरना ये गल जाएंगे और टेस्टी भी नहीं लगेंगे। तो इस तरह से हम दबाते हुए इनको करेले का पानी निकाल लेते हैं। और अब हम इसके मसाले की तैयारी करेंगे। एक हमने भगोना ले लिया है, इसमें हम एक चौथाई कप या यूँ कह लीजिए दो बड़े चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। पाँच छः हमने लाल मिर्चें ले ली हैं साबुत, इनको भी हम तोड़ करके डाल देते हैं। यहाँ पर हमने दस बारह ली हैं अमचूर, इसे आप ड्राई मैंगो भी बोल सकते हैं। तो अगर ये नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये खड़ी अमचूर है, इसलिए हम साथ में ही इसके डाल देंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना है। अब हम इसको गैस में अच्छे से उबाल लेते हैं। इस तरह से उबालने से अमचूर सॉफ्ट हो जाएगी और जो मिर्च है वो भी सॉफ्ट हो जाएगी, जिससे कलर बहुत बढ़िया आता है। उबलने के बाद गैस को बंद कर देंगे। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, जिसको हमने लंबाई में काट लिया है। आठ दस हमने लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको मिक्सी के जार में डालेंगे और मसाला भी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, पाँच छः हम काली मिर्चें डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, दो लौंग डालेंगे, आधा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और सभी को डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। देखिए कितना बढ़िया प्यारा सा मसाले का कलर आ गया है। मिर्च उबालने से यही फ़ायदा होता है। मोटे तल की कढ़ाई लेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है करेला में। अब हम सभी करेला को डाल करके सुनहरा होने तक बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। इस तरह से फ्राई करने से और करेला को हल्का उबालने से इनका कड़वापन खत्म हो जाता है। तो देखिए कितना प्यारा सा इनका सुनहरा कलर आ चुका है। सभी करेला को हम अलग निकाल लेते हैं। उसी तेल में हम डालेंगे सौंफ और जो हमने मसाला बनाया था इस मसाले को भी हम डाल देंगे और बढ़िया से हम इसको भून लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें हल्दी भी डाल देते हैं, क्योंकि अभी हमने हल्दी नहीं डाली है। अब हम मसाले की अच्छे से भुनाई करेंगे। जब तक कि मसाले में बढ़िया खुशबू नहीं आने लगती तब तक हमें इसको भूनना है। आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है, इसका टेक्सचर भी चेंज हो गया है। अब हम फ्राई किए हुए करेला डाल देंगे और फ्लेम को बिल्कुल हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर करेला को हम दो तीन मिनट तक भूनेंगे। इससे मसाले का कलर भी चेंज हो जाएगा और करेला बहुत अच्छे से पक भी जाएँगे। तो आप देख सकते हैं हमारे करेला जो है बन करके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, तो इनको हम अलग निकाल लेते हैं। कुछ करेला हम कढ़ाई में बचे रहने देंगे क्योंकि इससे हम रसेदार करेला बनाएँगे। एक ही तरह की मसाले से हमारे दो तरह के करेला बन करके तैयार हो जाएँगे। अगर आपको रसेदार करेला पसंद है तो आप सूखे ना बना करके इस तरह से बना सकती हैं, या दोनों तरीके की भी बना सकती हैं। सुबह आप सूखे करेले दाल के साथ खा लीजिए और रात को रसेदार करेले खा लीजिए, क्योंकि इसमें ना दाल वगैरह कुछ भी नहीं लगती है। तो मेरी फैमिली में आधे लोगों को सूखे करेले पसंद है, आधे लोगों को रसेदार पसंद है, तो मैं दोनों तरह से इसी तरह से बना देती हूँ। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे रसेदार करेले भी बन करके तैयार हो गए हैं। तो इस तरह से आप भी ज़रूर ट्राई करें। दोनों तरह की करेले की रेसिपी बहुत बढ़िया लगती है। अगर आप एक बार बना लेंगे, खाते रह जाएंगे, पुराने सारे तरीके भूल जाएंगे।